नमस्कार आप देग रहें एमपोरी न्यूज मैं आपके साथ पारू शर्मा जिर्णोदार गट संदरे करण से चमापुटी केला भट्टा पुलिस चौकी गाज़बाद की निगर कोत्वाली के अंतरगत आने वाली केला भट्टा चौकी का जिर्णोदार और संदरे करण का अथियासिक कारे मंगल बार को संपन हो गया पहले किसी विरान खंडर की तरह दिखने वाली चौकी संदरे करण के बाद नई नवेली दुलन की तरह चमक उठी चौकी के 37 वर्ष के इतियास में पहली बार इतने बड़े इस्तर पर निर्माण कारे हुआ इस अफसर पर वरिष्ट पुलीस अधिक्षक सुदीर कुमार, पुलीस अधिक्षक नगर, श्लोक कुमार और छेत के गण्माने लोग उपस्तित रहे वरिष्ट पुलिस अधिक्चक सुधिर कुमार ने कहा कि केला भट्टा चोकी का सुन्दरेकरण देखकर मन प्रिसन हो गया केला भट्टा चोकी इंचार्ज इमाम जैदी की प्रिसंसा करते हुए SSP ने कहा कि इमाम जैदी ने छेतर में अपरादों पर अंकुष लगाने के साथ साथ छेतर वार्सियों में भी पुलिस की छवी को सुधारा है केला भट्टा चोकी के जिर्णोद्वार और सुन्दरेकरण में जनता द्वारा किया गया सहयोग इस बात का सबूत है कि इमाम जैदी ने पुलिस और जनता के वीच की खाई को समाप्ट कर दिया चोकी इंचाद इमाम जैदी ने कहा कि जम मैं यहां आया था तो चोकी और छेतर की हाला बहुत खराब थी यहाँ आने के बाद मेरी प्रात्मिक्ता छेत्रिक से अपराद को समाप्त करने की रही मुझे इस बात की खुशी है कि मैं अपरादिक कगड माने जाने वाले केला भट्टा से अपराद खतम करने में सफल रहा चोकी के सुंदरे करण के बारे में बताते हुए इमाम जादी ने कहा कि इंसान जिस गर में रहता है उसे सजाने सवानने का काम भी उसे ही करना चाहिए समसाद रजा अंसारी की रिपोर्ट आज 24 सितंबर 2019 को जनपत गाजियाबाद की नगर कोतवाली छेत्र के अंतरगत आने वाली कैला भठा चोकी का रेनुवेशन किया गया जो चोकी काफी समय से बदहाल थी आज उसको हाइटेक और मॉडरनाइज करते हुए उसको जनता को समर्पित किया गया जिसमें जिले के कफ्तान जनाब सुधीर कुमार सिंग जी एस एस पी घाजियाबाद और तमाम फुलिस डिपार्टमेंट के सीनियर आफिसर्स की मौजूदगी में जनता को समर्पित किया गया जिसमें चोकी इंचार्ज जनाब इमाम जैजी सहाब का रोल एहम है